संतों का खून उस पापी रावण ने खिंचवाया था, एक घड़ा भरवा दिया। लेकिन सुनो, मैंने बार बार कहा है कि कभी संतों का अगर सम्मान न कर पाओ तो जीवन में अपमान मत करना। तो वो संतों ने कह दिया, दुष्ट तेने महात्माओं का खून खिंचवाया है तो यही खून नाश का कारण बनेगा। बाने का समझी गए जी खून न्यार रहे हो ता नाश हो गए हो। तो उसने वो खून का घड़ा महाराज जनक की सीमा में गड़वा दिया। क्यों जनक की सीमा ही में क्यों गड़वाया? कि एक बार राजा जनक और महाराज लंकापति रावण, इन दोनों के बीच में सत्संग हुआ था देवलोक में। तो उसमें रावण हार गया था, जनक जी जीत गए थे। उस दिन से रावण बैर मानता था जनक जी से। तो वो घड़ा जो था संतों के खून का, वो गड़वा दिया जनकपुर में। तो जिस सीमा में गढ़ गया था, परीक्षित जी वर्षा नहीं हुई, पानी नहीं बरसा। जब वर्षा नहीं हुई तो संतों ने यह मत दिया कि राजा जनक अगर सोने का हल चलाएं, सोने का हल, तो पानी बरसेगा। विचार करना वो कैसे राजा थे, प्रजा के हित में, और राजा ने हल चलाना स्वीकार कर लिया। अब एक राजा चला जाएंगे हर खेत में, लेकिन महाराज जनक जी ने प्रजा के हित के लिए हल भी चलाया। और वो चला कैसा? अरे राजा जनक बने हरहारे, दो बैल जोरी ले कारे। राजा जनक बने
अरहारे दो बैल जोरी लयकारे, अरे बैल जोरी लयकारे भैया बैल जोरी लयकारे। राजा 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 जनक बने हलहारे, दो बैल जोरी लयकारे राजा।
काहे को हरुला बनो और काहे की पनिहारे,
अरे काहे को हरुला बनो यार काहे की पनियारे,
और काहे को जम जुआ बांधो काहे के बांधे नारे। राजा जनक बने हरहारे,
हरहारे दो बैल जोरी लयकारे। अरे काहे को जम जुआ बांधो काहे के बांधे नारे। राजा जनक बने हरहारे दो बैल जोरी लयकारे।
सोने को हरुला बनो और चांदी की पनिहारे, सोने को हरुला
अरे सोने को हरुला बनो यार चांदी के पनियारे।
और चंदन को जम जुआ बांधो रेशम बांधे नारे। राजा जनक बने हरहारे,
अरे हारे दो बैल जोरी लयकारे। अरे चंदन को जम जुआ बांधो रेशम बांधे नारे। राजा जनक बने हरारे दो बैल जोरी लयकारे।
पहलो फेरा राजा लाए लाए दो चारे,
अरे पहलो फेरा राजा लाए लाए द्वैर चारे,
ओ पांचम चक्कर लेके आए निकले हरिया पारे, राजा जनक बने हरहार।
हारे दो पहला जोरी लयकारे। अरे पांचम चक्कर लेके आए निकरे हड़िया पारे, राजा जनक बने हर हारे दो पहला जोरी लयकारे।
बोलिए सियावर रामचंद्र की ध्यान रखना, आज उसी सीता का, सीता मैया का आज स्वयंवर रचाया गया है।
जय हो।
लेकिन शर्त क्या रखी थी? वो शिवजी का जो महान कठोर धनुष था, आज वो रंगभूमि में रखा गया, रंगभूमि सजाई गई है। श्रोता बंधुओं, ऐसा मत आपने देखा होगा, कुछ लोग बताते हैं कि धनुष को लाया कौन, जनकपुर में इस धनुष को लाया कौन? इस धनुष को महाराज जनक जी खुद लाए थे। एक बार जब जनक जी ने शिवजी की तपस्या की थी तो भोलेनाथ जब प्रसन्न हुए तो महाराज जनक ने केवल एक ही वरदान मांगा कि प्रभु अगर आप मेरी तपस्या से खुश हैं तो मैं केवल यह मांग रहा हूं कि साक्षात परम ब्रह्म परमात्मा मेरे घर तक पैदल चल के आवे। देखो क्या मांगो, मांगे तो रुपया पैसे मांग सकते हैं, जो मांग लेते कि कहूं और राजा को राजू और मिल जावे, लेकिन नहीं मांगा। क्या मांगा? कि साक्षात परम ब्रह्म परमात्मा पैदल चल के और मेरे घर तक आवे। तो शिवजी ने ये धनुष उठा करके दे दिया, इसे ले जाओ, इस धनुष के कारण ही वो ब्रह्म तुम्हारे घर तक चल के आएगा। वो ही धनुष जनक जी ले आए थे और आज उसी धनुष पर रंगभूमि बनी है, रंगभूमि। तो ध्यान रखना यज्ञपति महाराज जी, मांग के लिए अकल चाहिए, मांगने के लिए भी। एक बार दोनों पति पत्नी बुढ़ापे में थे, ये हमारे राजेश्वरानंद जी का वक्तव्य है, जो इस दुनिया में नहीं रहे वृंदावन से। तो वो परीक्षित यज्ञपति महाराज दोनों ध्यान करो, वो मांग में गए शिवजी पे वरदान। तो दोनों पति पत्नी थे और उनका एक बेटा था। और जब तीनों के सामने भोलेनाथ प्रकट हुए, ए बच्चों क्या बार कही वो ही बात कर रहे हो तने पर मैं तो बाप प्यारे ना है।
तब कहीं मांग लो, भोलेनाथ ने की मांग लो। डोकरी बोली कि सुनना रे सबसे पहले मोह मांगे लेंदो कि मांगो। भोलेनाथ पहले मोह ही दे दो, मांगो कि मोह पर बिल्कुल बुढ़ापो आएगो, सब शरीर सिकुड़ गो चारों लगते तो तुम वो सोलह वर्ष की लड़की बना दो। भोलेनाथ ने हाथ फेरो तो सोलह वर्ष की लड़की बन गई। लक्कड़ बाबा ने की तेरा वो समय नान चलो जाए। बता संगत जीवे मरवे की कसम खाई और मैं एक पांव मरगट में और तुझ सोलह साल की भाई है, और वो सोलह साल की बन के खूब मुस्कानी डोकर माओ। अब डोकत्ती कही कि तुम मांग लो, डोकरू खिसियाने बैठे। सुनी बाबा मैं मांगू सोई मिल जावे हो कि चो जाने जो मांगो सो जाना मिलो, तुम मांग लो। सो डोकर खिसियाने बैठे सो उनने की कि भोलेनाथ अगर मुंह पर प्रसन्न हो तो जा कुतिया बना दो। <laughs> मैंने हाथ फेरो तो वो कुतिया बनी। लड़का आती कि तू मांग, बाबा मैं मांग लूं कि मांग लो, तो मैं तो जे चाहे कि मेरे मेहताई बाप जैसे तक तैसे के तैसे ही करते। सोता बंधु तीनों ने मांग लो, काऊ कछु न मिलो। बताओ ऐसा मांग वो बेकार है, तो मांग बेहू के लिए अकल चाहिए। सोता बंधुओं तो इस समय आज भगवान श्री राम जब अपने विश्वामित्र जी के साथ आए हैं उस जनकपुर की सीमा में, तो खुशी का ठिकाना नहीं रहा। देखने वाले जब चले हैं किस तरह से, अरे राम आई गए बागा चलो री सजनी, राम आई गए, राम
राम आई गए बाग चलो सजनी, राम आई गए, राम आई गए बाग चलो सजनी राम।
जिनको सुंदर रूप विशाला,
जिनको सुंदर रूप विशाला,
गले परी में जंती माला,
गले पड़ी बैजंती माला।
चमकत मुकुट खिले रजनी, राम आई गए।
अब चमकत मुकुट खिले रजनी राम आई गए, राम आई गए बाग चलो सजनी राम।
पाट पटंबर और पीतांबर,
पाट पटा मर और पीताम्बर,
सिर पे बंधी रही है पागंबर,
सिर पे बंधी रही है बागंबर।
गेल में चलत त्रिपेल धरनी राम आ गए।
अरे गैल में चलता छिपे धरनी राम आई गए, राम आई गए बाग चलोरी सजनी राम आई गए।
आपने देखा होगा भगवान के नाम तो अनेकों हैं, आकाश के तारे गिने जा सकते हैं, लेकिन भगवान के नाम नहीं गिने जा सकते। लेकिन पता है भगवान के जितने भी नाम हैं उनमें सबसे ऊंचा नाम कौन सा है? सबसे नाम ऊपर कौन सा है? वो है राम। और ऊपर क्यों है? सबसे ऊंचा क्यों है? यह देवर्षि नारद ने भगवान श्री राम से मांगा था। जब नारद जी की भेंट हुई थी भगवान श्री राम से, तो उन्होंने मांगा क्या था? नारद जी ने हाथ जोड़ के, प्रभु मेरी एक बात सुनो। कौन सी? यद्यपि प्रभु के नाम अनेका, यद्यपि प्रभु के नाम अनेका, श्रुति कह अधिक एक एका, राम सकल नाम अनुते अधिका, ओहो नाथ यग खगगन अबधिका। सुनिए प्रभु, नारद जी कह रहे हैं कि यद्यपि प्रभु के नाम अनेका, प्रभु नाम तो अनेक हैं। श्रुति, श्रुति कहते हैं वेद से, वेद इस बात का संकेत करते हैं कि प्रत्येक नाम एक से बढ़ के एक है, लेकिन प्रभु मेरी ये मांग है कि राम सकल नाम अनुते अधिक, राम का नाम पाप रूपी पक्षी को मारने के लिए सबसे ऊपर हो, यह मांगा था नारद जी ने उसी दिन से। आज देखा है तुमने अपने गुरु विश्वामित्र के साथ जब पुष्प वाटिका में फूल तोड़ने के लिए गए थे गुरु के आदेश से, और उसी बाग में आई है सीता, सीता उसी बाग में आई है, तो सीता जी ने तो नजर भर के राम को देखा है और श्री राम ने देखा है सीता जी को। तो ऐसा लिखा है विद्वानों ने रामचरितमानस में कि सीता जी ने जब भगवान श्री राम को देख लिया था तो मन का वर्ण वहीं कर दिया बाग में ही।
क्या मेरे पिता ने जो कठोर धनुष रखा है वो धनुष टूटे और चाहे न टूटे, पर मेरे हृदय सम्राट तो जे। राम को चुन लिया बाग में ही, लेकिन ध्यान रखना कर्म करना जरूरी है, कर्म करना आवश्यक है। कर्मण्ये बाधका रस्ते मां फलेषु कदाचन, तू कर्म कर, फल की इच्छा मत कर। और जब तू कर्म कर देगा तो फल तो मिल ही जाएगा। सो जाए कहां कर रहे हैं? पहले क्या कह रहे हैं मंदिर पे, चार वीर बाबा काली मैया हमारा लड़का पुलिस में भर्ती है जावे तो हम तेजा भागवत करवा देंगे। कब? पहले लगाए दे चौथे नौकर हैं जे जे देवता जितने ये ते नौकर हैं। अरे तू भक्ति करे, अपने कर्म ही करे, <laughs> लगाए तो वे देंगे ही। पर आज का समय कलयुग का है कि पहले फल चाह रहे हैं, तय बाद है। क्या कहते हैं मालूम है? मैंने फलाने देवता पे इक्यावन रुपया प्रसाद बोल लो, बोल चो लो है, पहले बांट दे ना। अरे बांट दे, फल तो मिल ही जाएगा। लेकिन सुनो वो ही हुआ, कर्म करना जरूरी है। तो सीता ने वर का चुनाव तो कर दिया बाग में ही कि मेरा हृदय सम्राट, लेकिन फिर भी कर्म करने के लिए आज चलिए कहां? भवानी मैया के मंदिर के सामने। यही भवानी मैया जो तुम्हारे आज यहाँ मठ पे कथा चल रही है, भवानी मैया के सामने आई हैं। लला उनते जी कह दो टेंट बांधो ते राधेश्याम नाम है नो, वो दो पर्दा और बंधवा देने जल्दी बस पल्ले आई। हाँ तो तो बन जाए व्यवस्था, बाहर धूप आ रही है बहुत। हाँ दो पर्दा और टंगवा दो ना बस। सुनो तो सीता जी आज भवानी हुई है। तो सुनो बेटी, एक बात ध्यान से सुनना कि बेटियां जब तुम व्रत रहती हो, उपवास करती हो, तो जो लड़कियां व्रत रहती हैं वे ज्यादा दिन व्रत रहते हैं तादना मन में कामना करती हैं कि मुझे वरना सुंदर मिले, गुणवान मिले और विद्वान मिले। सुनो बेटी, हंसने की बात नहीं है। कोई लड़की व्रत रखते समय यह कामना नहीं करती स्वामी जी का मोह बरना शराब ही मिले। और भैया देखो सुनो, करुई बात फायदा में जाती है और करुई दवाई खाने से बीमारी मिटती है।
सात जन्म के पाप इकट्ठे होते हैं तब एक घर में शराबी पैदा होता है। और तुम दस कमाए भाई बने रहो घर में, वो दस अनु कहता है किलो ही काफी है। तुम दसों कमाए मानो किलो ही ठिकाने लगा दो। तो भगवान करे परमात्मा के बेटी को ब्याह जा घरे होता घर बस शराबी थे बचा दे परमात्मा। और देखो आज सीता जी भवानी मैया के सामने खड़ी हैं, तो सुनो बेटियों, जो जो बेटी व्रत रहती हो और जा दिन तुम व्रत रखो, बाद दिन रामचरितमानस को खोलो और इन चौपाइयों को पढ़ो। जो मैं चौपाई बता रहा हूं तुम्हें, एक एक चौपाई महामंत्र का काम करेगी। और बेटी मन से और इन चौपाइयों को खोल के पढ़ लेना, भगवान श्री राम की कृपा रही तो वरना सुंदर मिलेगा और गुणवान मिलेगा। ये चौपाई कौन सी है उन्हें सुनो। कैसे? गैया भवानी भमन बहोरी, गैया भवानी भमन बहोरी, अब बंध चरण बोली कर जोरी। जय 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 गिरिराज किशोरी, और जय महेश मुख चंद्र चकोरी। अरे जय गज बदन सदानन माता, और जगत जननी दामिनी दुति गाता। तब नहीं आदि माधि अवसाना, और अमित प्रभाव वेद नहीं जाना।
जाना
भव भव विभव पराभव कारिणी, और विश्व विमोहन स्वबस बिहार।
बिहार ने
देख लियो बालकांड में, बालकांड में ये चौपाई है, जादन व्रत रहो तादन इन्हें ही पढ़ो, ठीक है। अब जे नई नई उम्र के बालक कहें कि शास्त्री जी अगर हम मलूक बहुचा में तो फिर हम का पढ़ें, लड़कियों को तो बता दी, तो बेटा तुम्हारे उन्हें लिखी है। गोस्वामी जी ने समाज का कोई पहलू छोड़ा ही नहीं जिस पर लिखा नहीं, तुम्हारे उतना लिखी है कि जब राम और लक्ष्मण जी फूल तोड़ के लाए गुरु जी के लिए, तो गुरुदेवता ने आशीर्वाद दिया है कि होए मनोरथ सकल तुम्हारे और राम लखन सुन भयो सुखारे। इस जगह की चौपाई लड़का पढ़ो, बहुत सुंदर मिलेगी। हुँ? देखो जोड़ीदार भी भूपेंद्र भाई साहब कर्म से मिलता है, जैसा आपने किया है, है? बाजे बाजे की पूरी जिंदगी कट गई, कबू एक दिना लड़ाई ना है भाई, जैसे लक्कड़ बाबा है। सही बात बता रहा हूं। हाँ, इतनी सलाह है दोनों मियां बीवी में कि जब खेत पे उजाए तो संग जाता है। और बाजे बाजे में ऐसा कि भैया सवेरे तो शाम तक, रात के दस बजे तक चैन हुई ना, दो नंग तो बजती रहते हर समय। तो अपने अपने कर्म की बात है, कर्म करिए। श्रोता बंधुओं, आज भवानी मैया लौट गई है। लक्ष्मण, और जिस समय उस रंगभूमि को सजाया गया था, श्रोता बंधुओं, आज नजर भर के देखा है, नजर भर के देखा है तो ये पद जो हम गा रहे हैं, जाए हमारे भतीजे स्वराज सिंह गाते हैं बड़पुरा भाई, जब रसियाई भजन गाते हैं तब ये भगवान श्री राम और सीता मैया के विवाह पे उस रंगभूमि के ऊपर है। क्या है? अरे विशाला, अरे देखिए रंग साल विशाला,
अरे देखिए रंग साल विशाला, अरे देखी रंग साल विशाला,
रंग साल विशाला, कछु से वीर फरस पे बैठे, कछु बैठे ही ब्रंचन पे,
अरे कछु से वीर फरस पे बैठे, कछु बैठे प्रंचनों पे।
कुर्सी मूड़न पे कछु बैठे, कछु चढ़ गए ही मंचन पे।
अरे कुर्सी मोड़न पे कछु बैठे, कछु चढ़ गए मंचनों पे।
सो विश्वामित्र गुरु के संग वीरे
जय होए।
गए दो दशरथ के लाला।
अरे देखी रंग साल विशाला, अरे विश्वामित्र गुरु के संग मेरे अब गए दो दशरथ के लाला। अरे देखी रंग साल विशाला,
राजा जनक के दूत खड़े और मुखती हुक्म सुनामी।
अरे राजा जनक के दूत खड़े हैं मुकत हुक्म सुनावे।
सज सज और देश के राजा जनकपुरी में आवे।
अरे सज सज और देश के राजा जनकपुरी में आवे।
सोचो कोई वीर धनुष को तोरे रे अब
गुरुदेव
मेरी लली डार दे माला।
अरे देखी रंग साल विशाला, अरे जो कोई पीर धनुष को तोरे रे अब मेरी लली डारी दे माला। अरे देखी रंग साल विशाला।
अरे देखिए ध्यान रखना, महाराज दशरथ जी के पुत्र थे राम और लक्ष्मण।
हेलो, और ये दस रुपए गुप्त दान।